Hello students, maths class 6, exercise 3.7, question number 7. Three tankers contains 403 liter, 434 liter and 465 liter of diesel respectively. तीन टैंकर्स के अंदर डीजल दिया गया है। फर्स्ट टैंकर में कितने लीटर डीजल है? 403 लीटर। सेकंड टैंकर में इतने लीटर डीजल है एंड थर्ड टैंकर में इतने लीटर डीजल है। The find the maximum capacity of a container. Container की मैक्सिमम कैपेसिटी आपको बतानी है that can measure the diesel of the three containers exact number of time. जो किसको मेजर कर सके, डीजल को मेजर कर सके, जो इन तीनों कंटेनर्स में एग्जैक्ट नंबर ऑफ टाइम जो दिया गया है उनको मेजर करके कर सके। तो हमने क्या निकालनी है, maximum capacity of the container हमने फाइंड आउट करनी है। तो हम करेंगे maximum capacity of tanker, maximum capacity of required tanker हमने फाइंड आउट करनी है। तो हम कैसे निकालेंगे, हमने क्या निकालना है, मैक्सिमम। किस चीज पे फोकस करेंगे हम, मैक्सिमम। मैक्सिमम है तो हमने क्या निकालना पड़ेगा, HCF। मैक्सिमम के लिए क्या निकालते हैं, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी कि HCF निकालेंगे। किसका निकालेंगे, 403, 434 एंड 465 लीटर। इन तीनों का क्या निकालेंगे हम, HCF निकालेंगे। तो यहाँ पे हम इनका HCF निकालते हैं। पहले 403 लेते हैं, 403 के फैक्टर्स निकालेंगे। तो ये किस पे डिवाइड होगा, टू, टू की टेबल पे डिवाइड नहीं होता, टू से डिविजिबल नहीं है ये, क्योंकि यहाँ पे 3 गिवन है ऑड नंबर, 2 से डिवाइड नहीं होगा। अब हम 3 से चेक करेंगे। 3 से डिविजिबल, डिविजिबिलिटी चेक करने के लिए हम क्या करते हैं, डिजिट का सम करते हैं। 4 प्लस 3 7 है, 7 3 की टेबल में नहीं आता, तो ये 403 3 से डिविजिबल नहीं है। उसके बाद 3 के बाद 4 आता है, 4 से, 4 से 6 से 8 से और 10 से, इनसे ये नंबर डिविजिबल नहीं है बिकॉज यहाँ पे ओड नंबर है, क्योंकि 4 की टेबल में जब भी कोई, 4 की टेबल को हम जब भी लिखते हैं, 4 की टेबल पढ़ते हैं, तो उसका जो वंस प्लेस होता है उस नंबर का, तो वो क्या होता है, इवन नंबर होता है। लेकिन यहाँ पे ओड नंबर है, तो ये नंबर है जो ना तो 4 की टेबल में आएगा, ना 6 की टेबल में आएगा, ना 8 की टेबल में, और 10 की टेबल में नहीं आएगा बिकॉज यहाँ पे 0 नहीं है। 10 की टेबल के लिए यहाँ पे 0 होना चाहिए। तो 4 की टेबल में नहीं आएगा, या तो 5 के में भी नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा, बिकॉज यहाँ पे 3 या 5 की टेब-, टेबल में क्या होना चाहिए, वंस प्लेस पे अगर, अगर 0 और 5 है तभी वो नंबर 5 से डिविजिबल है, तो इसलिए 5 की टेबल में भी नहीं आएगा, 6 की में भी नहीं। 7 पे चेक करेंगे, 7 पे से डिवाइड करके देखेंगे, 7 5 ज़ा थर्टी फाइव, फाइव बच गया, 53 7 की टेबल में नहीं आता, तो ये नंबर 7 से भी डिविजिबल नहीं है। उसके बाद हम 9 पे चेक करेंगे, 9 पे डिवाइड करके देखेंगे, 9 4 जा थर्टी सिक्स, 9 फोर जा थर्टी सिक्स, बच गया यहाँ पे फोर और फोर्टी थ्री बन गया। फोर्टी थ्री आगे 9 की टेबल पे नहीं आता तो 9 से भी डिविजिबल नहीं है। उसके बाद ये नंबर 11 से चेक करेंगे, 11 से डिविजिबल है कि नहीं। 11 थ्री जा थर्टी थ्री, उसके बाद यहाँ पे 7 बचेगा, नहीं 11 से भी डिविजिबल नहीं है, 12 से डिविजिबल नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे ऑड नंबर है। थर्टीन, थर्टीन से चेक करेंगे, 13 से डिविजिबल है या नहीं। थर्टीन थ्री जा थर्टी नाइन, वन बच गया, थर्टीन वन जा थर्टीन, तो ये नंबर किससे डिविजिबल है, 13 से। अब हम किससे डिवाइड करेंगे, 13 से डिवाइड करेंगे। थर्टीन थ्री जा थर्टी नाइन, थर्टी नाइन यहाँ पे, अ, थर्टी नाइन आया तो 40 में से 39 माइनस किया तो 1 बच गया, यानी कि 13 बन गया। थर्टीन वन जा थर्टीन, थर्टी वन बन गया। और 31 क्या है, प्राइम नंबर है, तो वो किसकी टेबल में आता है, यानी कि इटसेल्फ 31 की टेबल में ही आएगा, किसी और की टेबल में 31 नहीं आता। अब हम आगे फैक्टर निकालेंगे 434 के लिए। ये, अ, इवन नंबर है, वंस प्लेस पे इवन नंबर है तो 2 से डिविजिबल है, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, टू सेवन जा फोर्टीन। अब 2 से डिविजिबल नहीं है, 3 से चेक करते हैं, two plus one three, three plus seven ten, ten आया इनका, अ, डिजिट का सम, तो 3 से डिविजिबल नहीं है। 4 से फोर, फोर फाइव से ट्वेंटी फोर से भी डिविजिबल नहीं है, ऑड नंबर है यहाँ पे। 5 की टेबल में भी नहीं आता, 6 की टेबल में भी नहीं आएगा, 7 की टेबल, 7 पे चेक करते हैं, अ, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन, हाँ जी 7 से डिविजिबल है नंबर, तो हम 7 से डिवाइड करेंगे, सेवन, अ, इंटू थ्री ट्वेंटी वन होता है। उसके बाद सेवन वन जा सेवन, थर्टी वन आ गया तो 31 प्राइम नंबर है, 31 से ही डिविजिबल होगा। अब उसके बाद 465, थर्ड नंबर है 465, तो ये किससे डिविजिबल है, 5 से, क्योंकि वंस प्लेस पे कितना नंबर गिवन है, 5, 5 से डिविजिबल है, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, बच गया वन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन। अब ये नंबर 3 से डिविजिबल है, थ्री थ्री जा nine and one, thirty one आया तो 31 से ही डिविजिबल होगा। तो ये हमने निकाले फैक्टर। अब हम इनका HCF निकालेंगे। पहले हम लिख लेते हैं कि 403 13 मल्टीप्लाई 31, 434 is equal to 2 multiply 7 multiply 31, 465 is equal to 5 multiply 3 multiply 31। तो HCF निकालेंगे। HCF क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। HCF क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी कि जो इनमें कॉमन होता है वही क्या होता है, HCF। तो यहाँ पे कॉमन क्या आ रहा है, 31, इसमें भी कॉमन है, यहाँ पे भी कॉमन है और यहाँ पे भी कॉमन है, तो 31। और देखते हैं हम 13 यहाँ पे है, 13 किसी में नहीं, यानी कि कोई और नंबर कॉमन नहीं होगा। तो HCF कितना आया है, 31। तो मैक्सिमम कैपेसिटी ऑफ कंटेनर क्या होगी, hence the maximum capacity, maximum capacity of container is equal to 31 litre. ये आंसर है। Now question number 8, find the least number which when divided by 6, 15, 18, 6, 15 and 18 leaves remainder 5 in each case. हमने वो सबसे छोटा नंबर बताना है, वो लिस्ट नंबर हमने बताना है जिसको हम, आ, जिसको डिवाइड कर सकते हैं हम 6 से, 5 से और 18 से डिवाइड कर, करें तो रिमाइंडर कितना बचे, 5 बचे। वो सबसे छोटा नंबर हमने बताना है, वो लिस्ट नंबर बताना है जिसको हम 6, 15 और 18 से डिवाइड करें तो रिमाइंडर हर केस में कितना बचे, 5 बचे। तो यहाँ पे हम पहले LCM निकालेंगे, क्या फाइंड निकालेंगे तीनों नंबर का LCM of 6, 15 एंड 18, तीनों नंबर का क्या निकालेंगे, LCM। तो LCM निकालते हैं तीनों का, 6, 15 एंड 18, 2 से डिविजिबल है, 6 और 18 2 से डिविजिबल है तो 2 से डिवाइड करेंगे, 2 3 जा 6, 15 2 से डिवाइड नहीं होता तो एज इट इज हम लिख लेते हैं, 2 इंटू 9 18 होता है, 9 आ गया। अब ये 3 से डिविजिबल है, 3 से 3 1 जा 3, 3 5 जा 15, 3 3 जा 9। अब अगेन 3 से करेंगे क्योंकि 3 3 से डिविजिबल है, 1 डिविजिबल नहीं है 3 से तो 1 एज इट इज, 5 भी एज इट इज, यहाँ पे 1। अब 5 5 से करेंगे 1 1। LCM क्या होगा, LCM is equal to 2 multiply 3 multiply 3 multiply 5, 2 multiply 3 multiply 3 multiply 5, multiplication कर देते हैं, 2 मल्टीप्लाई 3 6, 6 मल्टीप्लाई 3 18, 18 मल्टीप्लाई 5 90। तो LCM कितना आया है, 90। तो 90 क्या है, 90 जो LCM होता है, जो किसी भी नंबर्स का, 2 नंबर्स का, 3 नंबर्स का या 4 नंबर का जो भी LCM आता है वो नंबर इन सभी नंबर से एग्जैक्ट डिविजिबल होता है। तो यहाँ पे जो 90 आया है, जो LCM 90 आया है इन तीनों नंबर का, तो ये 96 से भी एग्जैक्ट डिविजिबल होगा, 15 से भी एग्जैक्ट डिविजिबल होगा, 18 से भी एग्जैक्ट डिविजिबल होगा। एग्जैक्ट डिविजिबल मीन्स जब हम 90 को डिवाइड करेंगे 6 से, 15 से या 18 से, तो रिमाइंडर कुछ जीरो बचेगा, कुछ भी यहाँ पे रिमाइंडर नहीं आने वाला, यानी कि रिमाइंडर कितना बचेगा, जीरो होगा, यानी कि पूरा पूरा ये इस नंबर को डिवाइड कर देंगे। जो भी LCM आता है किन्हीं नंबर्स का, तो वो क्या होगा, वो LCM, अ, को अगर उन, इन नंबर से डिवाइड करेंगे तो वो पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। अब हमने क्या कहना बताना यहाँ पे है कि वो लिस्ट नंबर बताना है जो रिमाइंडर 5 बचे, लेकिन ये तो वो लिस्ट नंबर है जिस जो इनको पूरा पूरा डिवाइड करता है, तो वो ऐसा कौन सा नंबर होगा जहां पे रिमाइंडर 5 बचे। अगर हम 90 में 5 ऐड कर दें, 90 में 5 ऐड कर दें तो क्या हो जाएगा, एक नंबर आ जाएगा 95। तो वो क्या होगा, वो ऐसा लिस्ट नंबर होगा जिसको न, हम डिवाइड करेंगे तीनों नंबर से तो रिमाइंडर कितना बचेगा, 5। तो हम क्या निकालेंगे, रिक्वायर्ड नंबर क्या आ जाएगा, 90 प्लस 5, क्या करेंगे हम, 90 प्लस 5, तो 95 आ गया। 95 क्या है, ये हमारा आंसर आएगा कि 95 वो लिस्ट नंबर है, 95 the least number, 95 is the least number that is divisible, divisible by 6, 15 and 18, leave remainder, leave remainder 5 in each case, 5 in each case. जो हमने 95 में 5 प्लस करके 95 नंबर निकाला है वही हमारा आंसर है कि 95 वो लिस्ट नंबर है, 95 वो सबसे छोटा नंबर है जिसको हम डिवाइड करें 6, 15 और 18 से, तो 5 क्या बचे, 5 रिमाइंडर बचेगा हर केस में। Question number 9, find the smallest 4 digit which is divisible by 18, 24 and 32। हमने वो स्मॉलेस्ट 4 डिजिट नंबर बताना है जो क्या होना चाहिए, डिविजिबल होना चाहिए, यानी कि एग्जैक्ट डिवाइड होना चाहिए इन नंबर से, किससे, 18, 24 एंड 32 से। जहां पे हम डिविजिबल निकालते हैं, डिविजिबल नंबर निकालते हैं, तो वहां पे क्या निकालते हैं, LCM। तो LCM निकालेंगे हम 18, 24 एंड 32 का, 18, 24 एंड 32, इन तीनों का हम LCM निकालेंगे। 2 से डिविजिबल है, 9, 1, 2, 12 आ गया और यहाँ पे आएगा 16। नाउ आगे अगेन 2 से डिवाइड करेंगे, 9 नहीं डिवाइड होता, एज इट इज, 2 6 जा 12, 2 8 जा 16। अगेन 2 से 9 आए यहाँ पे, 2 3 जा 6, 2 4 जा 8। जो डिवाइड होता है उसको डिवाइड कर देते हैं, अदरवाइज एज इट इज हम नीचे लिख देते हैं। अब हम 3 से डिवाइड, अ, 2 से कर लेते हैं क्योंकि 4 2 से होता है, 9 3 2। अगेन 2 से कर देते हैं, 9 एज इट इज, 3 एज इट इज लिखेंगे, यहाँ पे 1 आ गया। अब हम 3 से डिवाइड करेंगे, 3 3 जा 9 एंड 1 1, 3 से 1 1 एंड 1। इन Numbers को हम, अ, मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ पे LCM निकालेंगे। LCM निकाल, निकल आएगा 18, 24 एंड 32 का LCM होगा। 4 टाइम्स यहाँ पे, अ, टू, अ, 1 2 3 4 5, 5 टाइम्स 2 की मल्टीप्लीकेशन, 1 2 3 4 5, 5 टाइम्स 2 है और 2 टाइम्स 3 है, 2 टाइम्स 3 मल्टीप्लीकेशन करेंगे, 2 2 जा 4, 4 2 जा 8, 8 2 जा 16, 16 2 जा 32। यहाँ तक कितना आया है, यहाँ तक हमने मल्टीप्लाई किया 32 और 3 3 जा 9, यानी कि 32 और 9 की हम मल्टीप्लीकेशन करेंगे, 9 टू जा एटीन, वन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन और वन ट्वेंटी एट, तो यानी कि LCM कितना है 288। इन सभी नंबर्स की मल्टीप्लीकेशन करनी है, वो हमारा LCM आएगा। तो कितनी आई है मल्टीप्लीकेशन 288। ये LCM आ गया है। हमने निकालना क्या है, स्मॉलेस्ट 4 डिजिट नंबर जो क्या होना चाहिए, इन तीनों से एग्जैक्ट डिविजिबल होना चाहिए। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, जो भी LCM आता है, जो LCM आता है, ये तो 3 डिजिट का नंबर है जो तीनों से डिविजिबल है। ये क्या है, जो LCM आता है वो नंबर वो क्या होता है, इन तीनों नंबर से एग्जैक्ट डिविजिबल है। यानी कि ये नंबर 288 को 18 से डिवाइड करेंगे तो ये, तो भी हमें रिमाइंडर कितना मिलेगा, 0 मिलेगा। 24 से करेंगे तो भी रिमाइंडर 0 होगा, 32 से करेंगे तो भी रिमाइंडर 0 होगा। यानी कि इन नंबर, ए, तीनों नंबर से ये नंबर एग्जैक्ट डिविजिबल है जो LCM आया है। लेकिन हमने स्मॉलेस्ट 4 डिजिट नंबर बताना है, ये तो 3 डिजिट का नंबर है और 3 डिजिट नंबर है, लेकिन हमने कौन सा निकालना, वो स्मॉलेस्ट 4 डिजिट नंबर बताना जो इन नंबर से एग्जैक्ट डिविजिबल हो। तो वो कहाँ मिलेगा हमें, अगर हम इसके मल्टीपल्स निकाल दें, 288 के मल्टीपल्स निकाल दें, तो वहां से हम क्या ले सकते हैं, स्मॉलेस्ट 4 डिजिट नंबर ले सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, we have to find multiple, we have to find the smallest 4 digit multiple, multiple of 288. We have to find smallest 4 digit multiple of 88, uh, four, two, sorry, 288 के मल्टीपल निकालेंगे और मल्टीपल कौन से निकालने हैं हमने, स्मॉलेस्ट 4 डिजिट, यानी कि सबसे छोटा चार फोर डिजिट का जो मल्टीपल होगा 288 का, वही क्या होगा हमारा आंसर होगा। तो यहाँ पे इसके मल्टीपल निकाल के दिखाते हैं आपको। इसकी टेबल जो होती है वो क्या होती है, इसके मल्टीपल होते हैं। तो यहाँ पे इसकी टेबल निकालेंगे हम मल्टीप्लीकेशन करके। टू एट जा सिक्सटीन, सिक्स आ गया, वन कैरी, टू एट जा सिक्सटीन और वन सेवनटीन, सेवन, वन आ गया, टू टू जा फोर और वन फाइव, यानी कि two hundred eighty eight multiply two five hundred seventy six. Two hundred eighty eight multiply three करेंगे, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, टू, थ्री एट जा twenty four, twenty four plus two twenty six, again two, three to जा सिक्स, सिक्स और टू एट, एट हंड्रेड सिक्सटी फोर। अब टू एटी एट फोर जा चेक करेंगे कितना आएगा, फोर एट जा थर्टी टू, थ्री, फोर एट जा थर्टी टू, थर्टी टू और प्लस थ्री थर्टी फाइव, थ्री आ गया, फोर टू जा एट, एट प्लस थ्री आएगा इलेवन, इलेवन आ गया, यानी कि कितना आ गया, 4 डिजिट नंबर आ गया। जब भी हम इसके मल्टीपल्स निकाल रहे हैं तो ये भी 3 डिजिट में है, ये भी 3 डिजिट में है, ये भी 3 डिजिट में है। लेकिन इसे नेक्स्ट जब हम निकालेंगे वो फोर डिजिट में आ रहा है। फोर पे जब हमने निकाला तो वो फोर डिजिट में आ रहा है, लेकिन आगे निकालेंगे तो इससे बड़ा ही आएगा, छोटा तो आने से रहा, इससे बड़ा ही आएगा। जो अगर कोई नंबर आएगा, अगर हम फाइव पे निकालते हैं तो इससे one thousand one hundred fifty two से बड़ा नंबर आएगा, लेकिन हमने स्मॉलेस्ट चाहिए फोर डिजिट में। ये क्या है, स्मॉलेस्ट है फोर डिजिट में, बिकॉज इससे छोटा देखते हैं तो वो थ्री डिजिट में है, क्योंकि ये थ्री डिजिट में हमें फोर डिजिट में स्मॉलेस्ट चाहिए, तो फोर डिजिट में स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा होगा जो इसका मल्टीपल है one thousand one hundred fifty two. तो ये क्या है टू हंड्रेड एटी एट, जब हम फोर से इसका मल्टीपल निकालते हैं मल्टीप्लाई करके तो हमारा ये आता है one thousand one hundred fifty two. तो ये नंबर क्या है, स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर है जो क्या है एग्जैक्ट डिविजिबल है eighteen, twenty four and thirty two से। तो हम कहेंगे the smallest, the smallest four digit number that is divisible by eighteen, twenty-four and thirty-two is one thousand one hundred fifty-two. ये हमारा आंसर आ गया कि one thousand one hundred fifty two क्या है, स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर है जो इन तीनों से एग्जैक्ट डिविजिबल है। Thank you.